आजकल इतनी महंगाई हो गई है कि बेकरी से केक ख़रीद कर खाना बहुत ही मुश्किल सा काम हो गया है। तो क्यों ना मैंने सोचा मैं आपको बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी सा घर में tea cake bnana सिखाऊं, जो कि बहुत ही कम पैसों में बन जाएगा और वो भी बग़ैर oven के। तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to tanis kitchen। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी सा teacake. उसके लिए मैंने लिया एक कप मैदा, एक चाय का चम्मच लिया मैंने बेकिंग पाउडर और इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हम छान लेंगे। ये स्टेप करना भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने लिए है तीन अंडों की सफ़ेदियाँ, जर्दी अलग कर लेनी है हमने, सफ़ेदी अलग बहुत ही एहतियात से। यहाँ पे सफ़ेदियों को बीट करेंगे इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड विस्क भी यूज़ कर सकते हैं और हाथ की मदद से इसे फेंट सकते हैं। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन ये अच्छे से हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये ले जी, एक से दो मिनट के अंदर हमने सफ़ेदियों को अच्छी तरह से बीट कर लिया है। अब मैंने ली है अंडे की तीन जर्दियाँ जो कि अलग से हमने रखी थी। इसमें डाला है लेमन जेस्ट यानी कि लीमू का छिलका एक चाय का चम्मच। फिर इसमें डालेंगे लीमू का रस एक खाने का चम्मच। इसके बाद इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी एक कप। पिसी हुई चीनी डालने के बाद इन तमाम चीज़ों को विस्क की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लम्स फ्री मिक्सचर सा बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप मेरी वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल ही ऐसा ही बाज़ार जैसा बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा केक तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने लिया ऑयल एक चौथाई कप, इसको हम जर्दियों में डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जर्दियों को बहुत ज़्यादा ओवर बीट नहीं करेंगे, इन्हें बस हल्का सा लाइट सा कलर होने तक बीट करेंगे। ये देखें जर्दियों का कलर हल्का पीला हो गया, अब इसे छोड़ देंगे। अब जो मिक्सचर जर्दियों का हमने तैयार किया, हमने जो सफ़ेदियाँ फेंट के रखी हैं अलग से, इसके अंदर इसको ऐड कर देंगे और स्पैचुला की मदद से या किसी चम्मच की मदद से हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा तेज़ी से आप मिक्स नहीं करेंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स करेंगे कि ये सफ़ेदियाँ टूटने ना पाएँ। अब जो हमने मैदा और बेकिंग पाउडर अलग से छान कर रखा था, इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और इसे हल्के हाथों से फोल्ड करेंगे। इसे ज़्यादा तेज़ी से मिक्स नहीं करेंगे, बल्कि थोड़ा थोड़ा ऐड करके मैदा इसको हल्के हाथ से मिक्स करते जाएंगे। ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करेंगे वरना ये हमारा केक बैठ जाएगा, ये ज़्यादा फूलेगा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ये देखें यहाँ पे मैंने अपना बैटर केक का तैयार कर लिया है। अब हम इसे मोल्ड में डालेंगे। इसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया था और इसमें बटर पेपर रख लिया था। मिक्सचर को बनाने के बाद आपने बाहर ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखना, बल्कि फ़ौरन से मोल्ड में डालकर इसे दो दफ़ा टैप टैप करना ताकि एयर इसमें से निकल जाए। ये पतीले को गर्म करने वाला हमने जो स्टेप करना है, इसे हम केक तैयार करने से पहले करके रखेंगे। पतीले को मीडियम फ्लेम के ऊपर हम 10 मिनट के लिए गर्म कर लेंगे और केक के मिक्सचर को इसके अंदर रख कर हम 40 से 50 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर यानी कि दम वाली आंच पर इसे हम बेक करेंगे। आप 25 मिनट के बाद ढक्कन उठाकर इसे चेक कर सकते हैं केक पका है या नहीं। आप इसे किसी भी टूथपिक की या छुरी की मदद से चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमारा केक बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे किसी प्लेट में निकालूंगी।
प्लेट में निकाल के इसका बटर पेपर हटाएंगे। ये देखें कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा केक बना है, आप देख सकते हैं। ये देखें कितना सॉफ्ट है हमारा केक। इसको अब कट करेंगे, छुरी की मदद से इसको कट करेंगे। अगर आप स्टेप बाय स्टेप मेरी रेसिपी को फॉलो करेंगे तो बिल्कुल इसी तरह का देखें कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा केक घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं और बेकरी से कई गुना बेहतर ये केक बनेगा। बस शर्त ये है कि आपको रेसिपी को पूरी तरह से फॉलो करना होगा। ये देखें कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा केक लग रहा है हमारा। ये केक बनाकर आप चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं और कमेंट्स में मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।